हेलो दोस्तों, Fact Report में आपका स्वागत है। आज हम ऐसी पांच एडवेंचरस बाइक्स के बारे में बात करने वाले हैं जो इंडिया में लॉन्च होंगी। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों, पहली बाइक है रॉयल एनफील्ड हिमालयन 450। ये सबसे ज़्यादा पसंद आने वाली एडवेंचर बाइक्स में से एक है। ये एक न्यू 450 सीसी पावर ट्रेन वाली बाइक होगी। इस बाइक को कई बार स्पाई पिक्चर्स में देखा जा चुका है। साथ ही इसमें न्यू फ्रेम भी देखने को मिल सकता है जो इसे और ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाएगा। हालांकि अभी तक कंपनी ने इसके फीचर्स का ऑफिशियल ऐलान नहीं किया है। लीक्स रिपोर्ट्स के मुताबिक इसमें 450 सीसी का लिक्विड कूल्ड इंजन देखने को मिलने वाला है। दूसरे नंबर पर है हीरो एक्सपल्स 400। हीरो का ये एक अफोर्डेबल VFM package bike होने वाली है। इसमें ना सिर्फ एक बड़ा इंजन सेटअप देखने को मिलेगा बल्कि यूजर्स के लिए कई न्यू आइटम भी नज़र आएंगे। इस बाइक में कई न्यू फीचर्स भी ऐड किए गए हैं। साथ ही इसमें 421 सीसी का इंजन देखने को मिलेगा और ये अगले साल दूसरे क्वार्टर में लॉन्च हो जाएगी और अपनी राइवल्स बाइक की तुलना में ये सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव होने वाली है। तीसरे नंबर पर है T V S three ten A D V. B M W G three ten G S की तरह ही टी वी एस भी अपनी न्यू बाइक को लॉन्च करेगी। Upcoming T V S three ten A D V भारतीय बाजार में अगले साल तक लॉन्च हो जाएगी। बी एम डब्ल्यू की ही तरह इसमें मैकेनिकल समानताएं देखने को मिलेगी। इस बाइक में 312 सीसी का fire cracker single cylinder engine देखने को मिलेगा जो 33.52 बी एच पी और 27.3 एन एम का टॉर्क जनरेट कर सकता है। साथ ही इस बाइक को 6 स्पीड गियर बॉक्स के साथ जोड़ा जाएगा। चौथे नंबर पर जो बाइक होने वाली है वो है जोंटेस 350T। ये बाइक भी भारतीय बाजार में जल्दी नजर आने वाली है और इसमें स्पोर्टी टूरर लुक्स देखने को मिलने वाले हैं। साथ ही इसमें 5 इंच का फुल टी एफ टी डैश मिलने वाला है। राइडर के कंफर्ट के लिए इसमें बड़ी विंड स्क्रीन देखने को मिल जाएगी। इस बाइक में 348 सीसी का liquid cooled single cylinder engine देखने को मिलेगा जो 38 एच पी की पावर और 32 एन एम का टॉर्क जनरेट कर सकता है। और पांचवें नंबर पर जो बाइक होने वाली है वो है मोटो मोरिनी एक्स केप 650X। ये बाइक अगले साल तक लॉन्च हो जाएगी और ये अपने अनोखे लुक्स के लिए जानी जाएगी। कंपनी इसको दो वेरिएंट में पेश करेगी जिसमें एक स्टैंडर्ड और दूसरा ऑफ रोड ऑप्शन होने वाला है। इस बाइक में 650 सीसी का इंजन देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों, ये थी वो पांच एडवेंचरस बाइक्स जो इंडिया में लॉन्च होने वाली है। आपको कौन सी बाइक अच्छी लगी है कमेंट करके ज़रूर बताइए और आने वाले नए अपडेट्स और उनकी जानकारी जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.